शुखा बिहादी ओम स्वास्ति प्रजाब्याह परिपाल यंताम् न्याईये नमारे गेन गतम् अहीशा गोब्राम अडे ब्याह सुभमास्तु नित्यम लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु ओंकारं बिंदु सम्युक्तं नित्यम ध्यायंति योगिनह कामदं मुक्षदं चैवा ओंकारायनमो नमहा समाद रणी या दर्शक ब्रेंद इमेज च्यानल को सुभविहानी कारेक्रम मार्फत आमे उपस्थीत बैशा के काछू राजस्तियाग बने को क्यों आमिले श्रीमत भगवत गीता को अठार अध्याय में विमर्श करी राखेका छूं यहां त्याग का बिविन्न तीनोटा स्वरूप तामस्तियाग राजस्तियाग रसात्विक त्याग गरेल त्याग का तीनोटा अभस्था को बारिवा भगवान स्री कृष्ण ले अर्जुनलाई बतावनुवो अब कुनेई पनी त्याग बाट यह उटा भुजनुपर ने कुरा छाओ आमिले अपना करम हरू गरदा खेरी जुन करमामा प्रबृत्त होनुँ आमरो दर्मा हो अर्थवा आमरो कर्तब्या हो के बलतियो कर्तब्या ठानेर आमी करमा मा प्रबृत्त बने उँँँ त्यों कर्मा को अन्य पक्षे संग त्यों कर्मा को फाल संग तेसमा आसक्त नवनिकन केबल तेसलाई आपनो जीवन को यहुटा परम कर्तब बेठानेर यदि हामी कर्मा मा प्रबृत्त बन्छों समाज का अरेक ब्यक्तिले आपनो निमित्त जुन कर्मा निर्दारण गरिये को उन्छ त्यों कर्मा लाई अत्यंते कुशलता पुरुवक्षंपन्न गर्नु पर्द चा त्यों कर्मा लाई शास्त्रिय विधि अनुरूप संपन्न गर्नु पर्द चा जसले त्यों सास्त्रिय विधि लाई अंगिकार गरेर तो विधि लाई बोद गरेर तदनुरूप का कर्मा मा अफिल आपुलाई प्रबृत्त बनाऊं छबने त्यों मार्ग लाई हमिले अमरो जीवन लाई पनी यहुटा सास्त्री या मार्ग बाट अध्यात्म को मार्ग बाट हमिले आपनों जीवन लाई अगाड़ी बड़ावने जुन प्रयात्ना गर्द छाऊं। त्यों अध्यात्म को मार्ग ले यहुटा जीवन मा बहेका कर्म बाट तिसको लक्षय प्राप्ति तर्फ उन्यमों कराऊंड चा लख्षय प्राप्ति मा participar दोसरो तिसको परिञाम बनेको यहादी आमी आशक्ति रहित भइर कुने बने कर्ममा प्रपृत्त ब पनि तेश्को बंधन मा पार दैना त्यो कर्म बाट आमी कुने पनि प्रकृतिको दुख तेसमा ब्यवधान को त्यो अप्थेयर उलाए आमीले प्राप्ता कर्नु पार दैना और त्यो ब्यवधान बाट आमी श्वताह मुक्त वाहिर अपनो जीवन लाए अगाडी यहां त्यो राजस्प्रकृतिको कर्म भाई जस्ताई त्यो राजस्प्रकृतिको त्याग की हो जसरी मनुष्यको निमित्त निर्दार्न गरियेका नियत कर्म अर्थाज्यो करतभ्य कर्म काम्य कर्म रा निशिद्ध कर्म ये तीनोटा कर्म लाई हिरने हो बारे नियत कर्मा बनेको आमरो निमित्त जोन सास्त्र ले निर्देश गरेको कर्मा लाई नियत कर्मा बनींचा अर्थात मेरो कर्तव्य की हो बास्तविक रूपमा मा कुन कर्मा मा प्रब्रित्त अनुपर्ने हो तेसलाई बिरिशेर मैले मेरो बास्तविक कर्मा लाई बिरिशेर य जीना क्रियामा अफुप्रब्रित्वनियो दे सास्त्र अनुरूपको कर्म बाई नू से टियो जीवन को लक्ष ल depression प्राप्ता गार्ने मारКि बाई नू यह दिपित यहां कुने ने कुने कीशिमले करमा तो भाई राखेको वला त्यों करमा ले लक्ष प्राप्ति की नगरां दाईना आमरो यह जीवन को अभिष्टा प्राप्ति की नगरां दाईना बने आमरो निमित जुन करमा निर्देशित छा जुन करमा मा हामी प्रव्रित्त होनु पर्ने हो त्यों करमा मा प्रव्रित्त नबाई रह यह दि अन्य करमा मा आपुलाई प्रव्रित्त बनाये हो बने तेसले लक्ष प्राप्ति गरां दाईना ते सहीले यदि काम्य कर्म को तियाक गर्णू निशिद्ध कर्म को तियाक गर्णू तियो यद्यपी तियो शास्त्र अनुरूप छा। किनना बने जो निशिद्ध कर्म छन ते निशिद्ध कर्म लाई तियाक गर्णू पर्चा। जो काम्य कर्म हरु छन ती काम्य कर्म हरु लाई त्याग गर्नु पर्द छ तेसलाई बास्तविक रुपमा त्यागी बनने हो सन्यासी बनने हो सन्यासी ले कर्म को त्याग गर्ने बने को काम्य कर्म को त्याग गर्ने हो अपना विविन्न कामनाले गरिने कर्म हरुला इत्तियाग गरेर आफुलाई नियत कर्ममा प्रव्रित्त करावनु। तेसकारण येसको निमित्त यहां हमिले काम्य कर्म की हो, नियत कर्म की हो रा निशिद्ध कर्म की हो। यो तीनोटा विशायलाई बोजनु पर छा। जो उसले घर नई परने कर्मा हुँँच तेसलाई नियत कर्मा भनियो तेस्ते गरी निशिद्ध कर्मा सास्त्र ले निशिद्गरेको कर्मा जुन कुरालाई जुन कारियालाई गर्नु हुदैना वनेरा शास्त्र ले निशिद्गरेको छाँ शास्त्र का दुई प्रकृतिकार युटा निर्देशित कर्मा हुँँच और को निशिद्ध कर्मा हुँच अब तिव निशिद्ध कर्मा लाई त्याक गर्नु पर छाँ त तेसको आशक्ति बस कर्तव्य कर्म लाई पनी आमिले त्याग करें उबने त्यों त्याग तामसी प्रकृतिको तामस प्रकृतिको त्याग हुँँँछा अब राजस त्याग के लाई बनने था यह अर्जुनलाई भग्वान श्रिकृष्णाले बन्नुवो दुख हमित्ये वयत कर्म कायक्ले सवयात्य заним simply हम नई ब त्याग फलं लभेत। अब त्यों त्याग राजस प्रकृतिको त्यागों। त्यसला है राजस त्याग बनींचा। अब जस्मा दुख मित्येव यत कर्मा। मैं ले यो कर्मा गर्दीना। किन बने यो काम गर्ण बड़ो कठीन छा। अत्यांते दुख चा सजीले यो कर्मा गर्ना शकी दाईन। तेसरी जुन कर्म मां प्रवृत्त बंदा खेरी है। त्यों कर्म बाट दुख प्राप्ता हुंचा। त्यों कर्मा गर्ना कठीन छा भनेर। त्यों कर्मा लाई यदि त्याग गरी हूं। तेस्ते गरी शरीर मां मैंली यो कर्मा गर्दा खेरी। मेरों सरीर मां कुने आगात पुख छा। त्यों सरीरिक क्लेश को बायाले गर्दा खेरी। शरीर मां कुने पनी तेसले व्यवदान उत्पन्ना गर्चा। शरीर को निमित्ता शजीलो छाईना बनने द्रिष्टी ले त्यों द्रिष्टी बाट आए रेर। मैली यो कर्मा गर्चू किना वाने यो कर्मा श्रहाच्चा। त्र मैली यो कर्मा गर्दीना किना वने त्यो कर्मा गर्णा दुखावंचा। यो कर्म सजीलाई गरना सक्निदैना तेश करना मोईली यो कर्म लाई तिया गर दींचु यो भावले सारीरिक दुखको डरले त्यो कर्ममा प्रब्रित्त उंदाखेरी ब्यवधान उत्पन्ना होने डरले यदी जो नियत कर्मलाई पने बास्तविक कर्म लाई पने यदी तिसरी त्यो कर्मको त्याग गरींच बने त्यो कर्म राजस्त्याग होन्च तिस्तु त्याग लाई कसाई ले कुणे कर्म गरेंग किन बने प्रत्यक दिन बियान ब्रह्म मूर्तमा उठेर स्नान गरेर स्नान सवचाधी कर्म हरु शंपन्न गरेर भगवान को नाम संकृतन गर्नूं अब त्यों गर्ण लाई तुक्ख माने कसलिया वियान आउठेर स्नान गर्न स्नान एउटा कर्म हो शारेरिक शुद्धिको निमित्त स्नान गरींच त्यों त्यों तेस्ता जदी पनी संध्यास नान जब इत्यादी जो नित्य कर्म हरु शंपन्न ती नित्य कर्म लाई दुख को डरले ती कर्म करदा खेरी दुख उंच बनने ठाने र जसले ती कर्म लाई त्याग गरी दियो नित्य कर्म लाई पनी ज सले त्याग गरियो त्याग लाई बास्तविक त्याग बनी दईना। यदी यो कर्म करदा खेरी दुखा उंच बनने भाबले को र्तिला कुणी कॉर्मा प्रभृत्त बनना जटिल परिष्थिती बनना रस्जील किकार्माइन पार्ड़ागना शक्री धाईने बनने ठाणे द्रिश्टी बहुत शर्ड़िकीर मैंगे ऑनिश तेस्ता कर्ममा प्रवृत्त बनेन, तेस्ता कर्मम लाहे त्याग गरी दियो, बने तत प्रकृतिक कर्म, तेस्तो प्रकृतिक कर्म लाहे, राजस कर्म बनियो, तेस्त किसिम को त्याग लाहे, राजस त्याग बनियो, अब त्यो तामस प्रकृतिको त्याग बनी त्यो सन्यास वही ना, सन्यास को धर्मा होई ना, राजस प्रकृतिको त्याग बनी सन्यास को धर्मा होई ना, अब त्यो बास्तविक त्याग लाई, त्यो स्वच्छिक रुपमा मनुष्याले त्याग घरिको पसाईले यो क्याम गर्न आत्यांता कठीन छा जटील छा तेसक्राण माईली यो क्याम गर्दीन यो कार्म गर्न तब शजीलाई सक्गिदाईन इविभिन बस्त्वरू स्यामाग्रियरू उपलाउद गरावनू पर छा तियो सबाई गर्ने मसंगा शमाय पनी छाईना ग्रहन छू इस किसिम को विजार बाटा येदी दुखा को काराण ले कुने कर्म लाई त्याग गरीं छवने त्यू बास्तविक त्याग होई नुख भस कुने नियत कर्म लाई निश्चित कर्म लाई त्याग गरीं छवने त्यू पनी बास्तविक कर्म होई नुपनी बास अर्थात्यों सन्यास बनेर बनेगो वहिना सरवे बबंत शुखिनह सरवे शंत निरामया सरवे भद्राणि पस्यंतु माकस्चित दुखबाग भवेत अज्रर को दिन शुबहोस तर्निवाद नमस्कार तपाईको आजे मां स्वागत्छ मों जोती साचारे नाराण प्रशाद भंडारी संदाई जाई दैनिक पंचांगर राशी फल को साथ मां उपस्तित वहिशा केको चुख शुरू करूं आजे को पंचांग बाद आजा पिक्रम संबत 2008 पूष अठर गते बुधवार इस्वी संबत देजार तेश जनवरी तिन नेपाल संबत 1144 पिंगल नामक संबसर सुर्य दच्छनायन हेमंतर इतु पूष कृष्ण पक्षे सब्तमी तीथी अपरानना 4 बजेर 14 मिनेट समत अधुपरानत अश्टमी तीथी शुरू नेचा उत्तर फाल्गोनी नच्छेत्र मध्यानना 12 बजेर 48 मिनेट समत अधुपरानत अश्ता नच्छेत्र शुरू नेचा सोभन योग बाप करन अनन्दाधी योग मां धुम्रा योग रायको छा आज चंद्रमा कन्य राशी मां भर्मण गरनेशन आज मध्यानन बार बजे देखी साड़े एक बजे सम्मा राहुकाल रहने भायकाले ते सब दिमां संबभ भैसमा कुने इपनी सुभकारे को थालोजन अननुकुल रायको देखी एको छा आज अको दिनमा सत्रु हुरलाई परास्त गरना शकीनेशा उनियरुका गलत कदम बिरुद्ध गठिंता का भाव जूत्मनी जीत आहस्त पारना शकीनेशा परतिस्परदाहत्मक परिच्छाहरूमा अब्बल्ठाहरी न शकीनेशा पठन समस्षाले पिरोलना शक्छा आज अको दिनमा भावतिक सुविदा का भस्तोहरू जोह करना शकीनेशा आर्थिक संकट परना शक्छा अथवा आज अको दिनमा धार्मिक क्रियकलाब तरफ मन आकर्षित हुने योगराई को देखी एको छा तेसे गरी अनपेच्छित रुप मा दहन को नक्सानी हुना सकने संभावना पनी देखी एको छा शाजदारी मुला कार्य मा विवादत पन्न हुना सकने संभावना देखी एको छा यात्रा को क्रम्मा भने अत्यनते फलदाई अवस्ता देखी ने चा मिथुन रासी कर्कट रासी सार्वजनिक छेत्राको महत्तपुन जिम्मिबारी बहन करनू परने अवसर आउना सक्षा तेसे गरी सच्चिक छेत्रा फलदाई रहनेशा बैतनिक मार्ग संतोस जनक देखीनेशा सिंग रासी हुनेरुकालागी समय मध्यम खालको देखीये गोचा सुबभ दुबई खालका समचार हरु पराप्त हुनेशान स्वास्त्य अबस्था मा कुने न कुने खालको कठिनाई देहा परनेशा तेसे गरी धांपत्य जिवन मा असमजदारी बन्न सक्ने संभावना देखीये गोचा प्रेम जीवन मा विश्वास को संकट उत्पन्न हुनेचा संबन्ध हरु मा कुने न कुने खालका नकरात्मक प्रभाव हरु बन्न सक्ने देखियेगोचा सरकारी रप्रशासनी कारे हरु वने आजको दिनमा फलदाई रहनेचान आम्धानी बडे रह जानेचा खर्चव बिर्धी हुनेचा कन्या रासी कन्या रासी हुनेवरू का लागी समय अनुकुल देखियेगोचा आजको दिनमा गरेका हरे काम हरु शार्थक रुप मा सिद्धा भुनेचान विगातका कारेर्जण हलाई पनि कारेनन मा आलनाँ सकीने दीनो तेछогरी नयाा श हरजनसील काम मा शरी भहिनेछा अथा अथवा कुंने नयां अवस्रार ले पच्छावनेे छा अथवा नयां काम कुसुरुवाद गर्ना शकीने पनि तेषको लागी पनि अनुकुल दिनछा आज़ा को लागी तूला रासी तूला रासी हुने हरु का लागी समय अनुकुल देखियेको चाहिन आज़ा को दिनमा विरोधी तत्त हरु ले दुखदी ने छन गरे का काम हरुमा अलपत्र पर्ण शकने इस्थिति देखियेको छ नज़िक का व्यक्तियों विछडीनु पर्ने अवस्ता आउने छ गरे का काम मा अपजस आउने अपवम्मानी तो नुपर्ने इस्थिति बनी देखियेको पर्योगर्दाहरी सम्मेमेद बननु हला अशुबा अपिरिये खाल का खबर हरु सुन्नु पर्ने अवस्ता पनी आउना सक्ष तेस्मा बिचलित नहुन वरा ब्रिशिक रासी ब्रिशिक रासी हुने वरुका लागी योग्यता को भरपुर कदर हुने छा तेसे गरी आफनो छेमतालाई परदर्शन करना सक्कीने छा अनपेच्चित लाब का अवस्तार हरु मिलने छान आर्थिक अवस्ता मजबूत बनने छा खर्चमा नियंत्रण भाहरा जाने छा जखिमपण काम मा पनी सफलता आत पारना सक्कीने छा जट्रण अरु माथी विजयी बनना सक्कीने छा धनुराशी उनेवरु का लागी आमदानी बडेर जाने छा वैदेशिक छेत्र का लागी फलदाई समय रहको छा पदन नती रा कार्य स्थेमता विरदी को अवस्तार मिलने छा नया कार्य स्थेत्रा नया कार्य स्थिति बाटा समय बयतीचुने चा मकर रासी उनेवरु का लागी समय मद्धम खालको रहको देखिएको छा निरणाई छेमतामा कमी आउने छा बलिको नकरात्मक परभाब बढ़ेर जाने छा कुम्भ रासी सरकारी निती नियम को कड़ी कड़ाव को सिगार भाईने छा आजगो दिन मा मुद्धा मा मिलामा फस्नस सक्ने संभावना पनी रायको छावने नकरात्म कारे अरुतर्फ मन आकरशिद बनने छाव मेंद रासी मेंद रासी उनेवर का लागी कमय अनुकुल रायको देहियेको छाव संस्दे नस्चेको छेत्रमा पनी शफल उनसक्न संभावना देहियेको छाव दांपत्य जीबन सुमधूर बनने छाव पति पत्नीको शहकार्य बाट नया कार्यको धालनी गरना शकीने छाव जग्य जमिन समयंदी विवाद अन्ते भाहरा जाने छाव तेसे गरी संचार छेत्र का व्यक्तिक लागी विशेश अवस्षार मिलने छाव यता थियो तपाईको आज अंतरकत्र हैरा बारावट रासी हरुमा ग्रहर को प्रभाव के कस्तोर आने छाव वन्ने भारेमा संक्षिप्त रुपमा जोतिशिया विशलेशन प्रस्तुत गरेमुरा रासी भल मा बताईयेको जुन ग्रह जनित भल्चा तेसलाई आम्रा कर्मा हरु को समयोजन बाटा नई प्राप्त हुने हो वन्ने कुरालाई पनि मनन गर्र अगाड़ी बन्वला अत्मसाथ गर्र अगाड़ी बन्वला ता मैरको दीन शुबमाय रहोष आजको स्रिंगला बाटा मा पनि विदाउन्चु नमस्कार जय जय राधार्यमन जय जय नवलकिशोर जय गोपीचित चोर प्रवो जय जय माखनचु ब्रजे प्रसिद्धं नवनीत चवरं गोपांगनानाम्यदुकूल चवरं हनेक जनमार्जित पाप चवरं चवराग्रगन्यम् सरणम् प्रभदे। नमस्कार यहारलाई श्वागच्छ बास्तु कारिक्रम्म् आदेडिया सज्जन भगतब्रिन आजय को विशय प्रशंग लियर उपस्तित भायगोचू मज्वतिस्पनित बिदुर्नेव बाने। इजो अस्तिका स्त्रिंग हला मैं हाम इहरले माटो को परिछन, घरमोली को कलर, और कुन समय मैं जग राखनी, मूर्त, शुक्रा अस्त, भ्रेश्पत्य अस्त, कालियोग, तिल्लाई छोड़े रा गर्नु परशा भननी को रहा हमले जानकारी गरायों, यहाले श्रव्ण गर आजा को स्त्रिंग हला मैं के चता बनना खेरी, बास्तु निर्माड गर्दा खेरी, घर बनूदा खेरी, बास्तु प्रकार को चे निर्माड गर्दा खेरी, कशरी गर्नु पर चता बनना खेरी, अब माने लियों, चार अना जगा चा, तो चार अना जगा को स्वध्य द्व यानी बनेको मोडा, उत्तर छा बाटो, 20 फिटे, शोर फिटे, 13 फिटे, 8 फिटे, तीन फिटे, तीन फिटे, त्यामादा महादी जत्ती शन। पुजा हमले, पहले पैले अन्यार महादी बन्ना भ लेंगी ईनार झालें सबन्ना भूंधिरिचे, पुरुबारा उत्तर को कोड महाद, यहान विटे, कोड़ा आप भूले हमले इनार, मुआचा हमले उनार कहन भणन। अगनी अनिला भने को अगनी चाहिनी पुरुबारा दच्छिन को कोड में आगोलाय रहम पर्ष। को समानी से को चाहिनल, को सागे आपती पुरुबारा दच्छिन सहतन है। तर एथी ज्यानी भगतपने उनाँ गुरु पछिम ने कता बनने नचा पुरवबने को ग्हाम उदवनी ठाम हजूर। पछिम ने अफ्तावनी ठाम तेश इस अरी बुझवनु पर्शु परकार का मांची साहिए निता, सब विध्वान साहिए, सब पड़ेका साहिए, सब ज ज्रहत ज्यानीका पथाखिए, सब अधिश तेश परकार क सब देख़िए, सब जैसे बिखाये, सब देख़िए ने खिए की अधिए, सब देख़िए, ट्याने कामगार्म पर्चा भने आँने आद बने गो राइव प्रकार का मंण फर राइज लेफटवानी यह अधार ब अब आम ले कहर चाईनी बनुद्रा खेरी पुरुबर पहचिम उत्तर दहचिन यो चाड़ा हमरोचे दिशा थाच चर दिशा बनेको आठोडा उन्च अस्त नागा प्रकृतिता नागारूपनी आठ प्रकार का उन्च रचाईनी तो आठोडा दिशा को बारेमा भन्न कई रह पूरुबर उत्तर को कोडलाई इसान कोड़ बने के इसान विश्णु समकार्तिकेन बन्या तयार कर जनी सशरेश्वराणां त्यों भगवान को थलो थे इसान कोड़ बने दस्चीन र पूरवाको कोड़लाई आगने कोड़वनें जे, एसमा अगनी बसन पर्यो, एसमा तातो उपकरन फिरिज बसन पर्यो, एसमा ओबन बसन पर्यो, फेरी एसमा इवरोगाड राखन पर्यो बने, पानी सम्मंधित भायतियो, पेललाई चाहिनी, हल्का इसान नहीं कोड़वने, क्यो हो सफटां कोड़वने, एसमा बसन पर्यों, आप सम्मंधित, बसने कोड़वने, पा कैं पर्यों करकैने कोड़वने, सलिज भाययत। तर्ब बील भाड़े, ठीनन पानी नहीं में फांड़े हमान धान. पानी को फूएसी ज्यान चांट फीजयितं करें, तबाइन लइस थाइन फटके थालामे, नेपाली में बाथ नेपलाय। तरबायन में तयो पानिंग गई सगे ची अंधियां जिल्गा चूड़चा अंधियां जाने तो जिल्गा बाड़ा जैने बिजूली आउचा माथी चैनी तेश्माथ चैनी बिजूली आउचा तलब पानी आउचा अर राखने ची तेला केदा बना इशार कोड में रहना पर चूड़चा अभगवाचा फ्रीच चा ग्यांचूलो चा तेला आईचेन का रहना पर्यों दस्चीन्र पूरुवाको कोड़चा कद्र दिशा अजुरब, वन्ना खरी चार ढूऴ 4,绵जौ दिशा बाल अबा दुवागवा दुटा बाके शनुरुवाचा रटम् दुटा मापके संद्रू दुटा कद्रिया छा नीरिट्य नाम् गड़एको दानव वस्नी भनेगो 27 नीरित्य नाम गड़एको दानव वस्नी भनेगो आहां का बन्न गरेर, हात एसो गरेर, यो पिष्ट भागलाई जयनी, पचाडी भागलाई, टक कर आखर बशन होंचर, अन्तियो अलिकती वजन्दार, अलि धरे भारी भागो चीज़ें तोठाउमर आहन पर अब हाद द्यानन हरू, कुने हात अतियार हरू, माल सामन हरू, अन निरित्य नामगारे को दानाव को पिठिंग मा रहाद द्यानन हरू, वहां चट्ट भोगर भागलाई, अब हजूर लाई यवडा दिशा भागलाई, त्यो भागलाई को पच्चिम्रा उत्तरको कोड भागलाई को चाएनी, बाई को दिशा, यसमा अलिकती प्रसंगावयो भागलाई मान चेर, भागलाई को उसमा मांचाव को भाव मा बग चाए, जब दिटी का संथान अरू मरी सागे पची, अधित्य का संथान ले दोईंतेलाई दुख दीशागेची, कष्य अभृष्य का अरा भन्न हो माहाराज मलेड़ संथान चाए, संथान यह तो चाहिए इंड्र लाई मार्न संथान चाहिए, यो कुरा थापार, ब्रह्मान ले जेπαनी कषंचंद्ड अधिरोलाई धीरोलाई मिनृकितव दियू रे दोईॉन्द्र अधिशान इंल्र दावार प्चिए, इंड्र दोए आ थान्धर संथान पाव निद्र द्वारा पावर जैशान तो और कहस्ता ब्रामन बन्नाखरी अव अलियका ब्रामन थी ब्लेको बदती फुक्न शागता है यह मैले बने आई ना स्रद्ध्य गुरु नार्न पोहरेल जो वित्न भोव आले वन्न गावु अर्मा शक्क परिए यो बाउन शाल कोरा चुड़ी हलमा शुन्न कद एकाद इसकुद्धी ना यह मंधती बालेशा बाउन उता फुग्छा किन वन उष्कोता खान्पांठी साही ना उज ता उता गर अरु पहले परिजन और ब्रामन काहतों ना ररनी बहने कोचे नि मंथन गरि आओन निकालदी अर निया भ्रहामन लाइंचे क्यात कात बांद सद्ध्धा इंद्र शत्र विवरदाष्व वन इमें इन्द्र शत्र धास्व यानि अली बिस्तारी बिस्तारी जहीं इंद्रड मारेन इंदर द्वारा मर्नी संतान पाहूनु परने प्रयोबात नाम गरेगो ची बर्त भनलाउनु भायेगो थियो अगरेगो बाइव रूप्र जान पर अमा अजुर लाई कष्ट भयो मैं केट अकर अकर अपरुत माया वनेरा मन्षीजी बाब दावरा खजाली आवरा दावरा लियाई दावरा लिया दिन व्ष्वमी दाली ओन पर एक छाग खान परनी दूत उमालेरा अलकि पाईश भनार अनि द्यार जाने रात्री को समवाई मां गोडा दोहेरा कपाल कई दे बनी नारी जातीर कपाल फिंजान हो दाईए अले आम्रो जथी करली बनावनी जथी कपल लाई फिजाए त्यर आम्रो होईंच वेरी ब्यूतिफुल तर शास्र ले क्या बन्जा बन्दा करी राती सु प्रिश गारे उट्नामनि भ्यॉणुभायन जे उपण फिजाए इंद्रा चेनी यो नीवाड़ प्रभिशगरे प्रभिशगरी सेगे ची त्यांतर साद भाई जवरा रसन दियदिप्यमान जवरा रसन थी जवरालाई साछ साथ उनान्चार कवाई यह टोड़ अले शाध जशरी मिल्छानी संगठन सम्रिद्धम संगठन जती भयो त्यों मंग होंचा यवड़ा कुरा माने लिनुष्ण 250 रुपया जुत्तो अंगूर लाई देड़ से रुपया जैने त्यों चिने को अंगूर लाई रो तीनाई बायू को चैने उनांचा शवड़ा ती बायू चैने मर्दु उकान दुरू चैने त्यों अस्टम ठानमा चैने आठ प्रगार का दिशा भाए रो बायू सम्मंदी ज्यान सम्मंदी बाहतु सम्मंदी एधी हजुलाई चैने परामर्ष लिनुर दिनुष्ण अजुराटी मलाशिकर मज जानिन अंठानब्य प्यात दश जिरो सपन्न चालिस अंठानब्य प्यात दश जिरो सपन्न चालिस में याले संपरगार मुष्ण बंदी आजयो कारीकमडवेदा जान्चो अस्त नमस्कार